नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो ये दुनिया रहस्यमयी बातों से भरी पड़ी है। ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि आखिर रात में एक से तीन बजे का समय अशुभ समय क्यों माना जाता है। इस समय आंखें खुलने पर नकारात्मक ऊर्जा का एहसास होता है। दोस्तों, आपको बता दें, यदि आप एक से तीन बजे के बीच अचानक उठते हैं या फिर जागते हैं तो कोई चीज आपको भावनात्मक रूप से परेशान कर सकती है। आपके शरीर में बनने वाली सकारात्मक ऊर्जा भी इससे प्रभावित हो सकती है। तो ऐसे में हम जानेंगे रात में आखिर एक से तीन बजे का समय अशुभ समय क्यों माना जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आखिर ऐसा क्या है इस समय में, आइए जानते हैं। देखिए, आधी रात के समय में ना ही किसी देवी देवता की पूजा की जाती है और ना ही कोई शोर शराबा होता है और ना ही मंदिरों के दरवाजे खुले होते हैं। ऐसे में सूर्य उदय भी नहीं होता। इसी कारण ये समय नकारात्मक ऊर्जा के लिए बहुत ही शक्तिशाली होता है। दोस्तों, इस समय में ये ऊर्जा सौ गुना शक्तिशाली हो जाती है और इसी समय में सिद्धियां प्राप्त करने के लिए तांत्रिक कई प्रकार की साधना करते हैं, जैसे कि बलि देना और गुप्त साधना करना भी शामिल है। तंत्र विधा के अनुसार रात के एक से तीन बजे तक साधना या दी गई बलि सबसे ज्यादा फलीभूत होती है, इसलिए एक तांत्रिक के लिए ये समय बहुत मायने रखता है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए ऐसा माना जाता है इस समय ज्यादातर शैतानी शक्तियां ब्रह्मांड में घूम रही होती हैं और इसीलिए तांत्रिक के लिए ये समय बहुत ही शुभ माना जाता है। लेकिन दोस्तों, ये समय आपके लिए भी बहुत ही खतरनाक है। और वहीं बात अगर फिल्मों की करें तो आधी रात का समय उसमें दिखाया गया है। कोई भी वारदात होती है तो तीन बजे के आसपास ही घड़ी रुक जाती है, जिसके बाद बुरी घटनाएं होती हैं। वहीं तीन की संख्या को भी हमारे शास्त्रों में अशुभ माना गया है।
दोस्तों, जरूरी जानकारी, कई बातों से रहें सावधान। कभी भी रात में सोते समय भूत प्रेत आत्माओं की बातें कभी ना करें। ऐसे समय में कभी भी आप उठें या बाहर जाएं तो चौराहों से बचकर निकलें और ऐसे स्थान पर ना जाएं जहां पर किसी की बलि दी जाती हो या फिर भूत बाधा भगाने का दावा किया जाता हो या फिर नदी, पुल, सड़क पार करते हो या किसी जंगल से गुजरते हो या फिर रात में अचानक 3 बजे नींद खुल जाए तो ऐसे समय में अपना काम करके भगवान का स्मरण जरूर करें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.